भाजपा युवा मोर्चा के प्रदेश अद्यक्स प्रांशुद तत्य वेदी ने सपा की आईडी सेल पर हुए टिपड़ी को लेकर के बड़ा बयान दिया है अगर किसी भी मैला पर होती है तो भारती इंता पार्टी उसको समर्थन नहीं करती है लेकिन जो मैंने जाना और समझा एक तो बड़ी शर्मनाग बात है कि समाजवादी पार्टी के ऑफीशियल आईटी सेल के पेज से यह लगातार आवद्र टिपड़ियां पिछले कई जब वो टिपड़ी व्यक्तियत तोर पर हमारी कार करता के इज्जद आब रूप यहाई उसकी इज्जद आप रूप उतारने कुछ करी गई तो हो सकता है उसके रियक्शन में कुछ उन्होंने पलट कर कहा हो मैं उन्होंने जो करा उसको समर्थन नहीं करता हूं लेकिन मि पूर्मुखमंत्री पतनी की भी है तो एक आम पिछली परवार की महिला बेटी की भी उतनी इज्जद है यह दोनों बातों का ध्यान हमको रखना होगा कि विकास के मामले में जनता कहित के मामले में भारतियंता पार्टी लगातार पिछली लंबे समय से अपना प्रदशन क कर रही है चुना भी जीत रही चाहिए विधान सबाव लोक सबाव तो समय जादी पार्टी के जो कारकरता है जो नित्रत है जब इनके पास कोई मुद्दा नहीं मिलता है तो यह इजजत गिराने पर बिजजती करने पर उतारू हो जाते हैं और यह इनकी हताश और निराश अब के तो ऑफिशियल आईटी सेल के हैंडल से यह सब ट्वीट हो रहा है लगाता हो रहा है सालों सो रहा है हमारे बढ़े बढ़े नेताओं के परती हो रहा है और किसी बहस में जब आप फसते हैं तो अप इजजद आबरू और लग्यों पर टिपनी सुरू कर देते हैं तो यह उनको आप मत्थम करना चाहिए कैसे संसकार यह कैसी सिक्षा वो अपने कारकरता हो दे रहे हैं जो इस तरह की भासा का उप्योग कर रहे हैं किसकी कितनी गलती है और कानून में किसका दोश कितना बनता हूं साथा पुलिस निस्पक्ष कारवाई करेगी भारतियंता कि सरकार में कारवाई कर दोशी होता है तो सबसे पहले तो समाइवादी पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष प्रदिश इस्तीफा देना चाहिए जिम्मेजारी लेने चाहिए हमारी पार्टी कारकरता ने गलती करिए हम लोग आदम चिंतन करेंगे सम्झेंगे क्या बंता को सब्सक्राइब करेंगे